Hello everyone, welcome back to my channel. My name is Nigar और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। गाइस, आज इस वीडियो में मैं आप सबको नेचुरल rose water बनाने का बेहद आसान तरीका बता रही हूँ। इस तरह से rose water अगर आप घर पे बनाती हैं तो हमारा जो rose water है बिल्कुल नेचुरल बनेगा, विदाउट एनी केमिकल के इस rose water को हम घर पर बना सकते हैं। बनाने का तरीका बेहद आसान है और जैसा कि हम सब जानते हैं गाइस कि समर आ रही है और समर में gulab jal की अहमियत कितनी ज़्यादा बढ़ जाती है। तो इस rose water को आपको किस तरह से बनाना है, यहाँ पे मैं एक प्लेट gulab jal से आपको आज दो तरीके से gulab jal बनाना बताऊंगी। ठीक है, आपको बनाएंगी एक ही बार, बट हमारे जो gulab jal हैं वो दो तरीके से बनेंगे सिर्फ एक बार में ही। तो I hope कि गाइस आज का मेरा वीडियो आप सबके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना प्लीज़, और चैनल पर पहली बार आए हैं तो बेल बटन को प्रेस करें और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको आगे भी इसी तरह के हेल्पफुल वीडियोज़ मेरे चैनल पर मिलते रहें। तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं कि मैंने एक बड़ा सा बर्तन लिया हुआ है, ये एक भगोना मैंने लिया हुआ है और एक पूरा फुल प्लेट यहाँ पे मैंने ली हुई है रोज़ पीटल यानी ताज़ी देसी गुलाब की पत्तियाँ। ठीक है, ये अपनी एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर होती हैं। इसके अलावा एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ इसमें पाई जाती है। चेहरे को पिंक ग्लो देती हैं, चेहरे को नरिश करती हैं, मॉइस्चराइज करती हैं। इसके यूज़ से हमारे स्किन पे चमक बरकरार रहती है या चेहरा हमारा जो होता है वो ग्लोई और शाइनी लगता है। तो यहाँ पे पूरी एक प्लेट हमें चाहिए, लगभग 100 से 150 ग्राम गुलाब की पत्तियाँ आपको ले लेनी है और बड़े बर्तन में कुछ इस तरह से इन गुलाब की पत्तियों को आपको सेट कर देना है, जैसे कि आप मुझे देख रहे हैं। ठीक है, बीच में थोड़ी सी जगह आपको खाली रखनी है और इसके बाद आप एक बर्तन ले लें और बीच में हम इस बर्तन को सेट कर देंगे। बीच में जो हमने जगह खाली छोड़ी है वहाँ पे कोई एक बाउल ले लें स्टील का या जो भी गहरा बर्तन हो वहाँ पे आप सेट कर दें इस तरह से। और गाइस अब हमें क्या करना है कि इस बर्तन के चारों तरफ जो है थोड़ा सा पानी डालेंगे, ठीक है, ताकि हमारी जो स्टीम है वो बन जाए। तो स्टीम बनाने के लिए यहाँ पे हमें थोड़ा सा नॉर्मल वाटर का यूज़ करना है। कम से कम दो ग्लास पानी हम इसमें ऐड कर देंगे। अब इस बर्तन को गाइस हमें ढक देना है। ठीक है, यहाँ पे एक बात आप याद रखें कि जिस बर्तन में आप rose water बनाएं तो जो ढक्कन ऊपर से आपको रखना है वो पूरा अच्छी तरह से उस पर सेट हो जाना चाहिए ताकि जो हमारी स्टीम बने वो बाहर ना निकले। अब इसके बाद यहाँ पे हमें आइस क्यूब लेना है। बड़ा सा मैंने आइस क्यूब इसलिए लिया हुआ है कि मेरा बर्तन जो है ये थोड़ा सा बड़ा है, इसलिए बड़े आइस क्यूब का मुझे यूज़ करना पड़ा। तो बीच में आपको कुछ थोड़ी सी आइस क्यूब इस तरह से रख देनी है गाइस और वेट करना है कम से कम पंद्रह मिनट तक का और फ्लेम को आपको हाई करके फिर मीडियम पे रख देना है। तो पंद्रह मिनट बाद आप देख सकती हैं कि बर्तन पे जो आइस थी वो पूरी मेल्ट हो चुकी है और भाप पूरी बन चुकी है। यहाँ पे आपको साफ नज़र आ रहा होगा, छोटे छोटे से बबल्स आपको दिख रहे होंगे।
तो इस ढक्कन को गाइस हमें अब बहुत ही केयरफुली हटाना है ताकि ढक्कन के ऊपर जो पानी है वो याद रखें कि अंदर ना जाने पाए। और चलिए अब हम देखते हैं कि हमारा कितना rose water निकला है। तो आप देख सकते हैं गाइस कि जो हमने बर्तन बीच में रखा हुआ था उसमें बहुत सारा rose water आ चुका है। अब हम इस बर्तन को निकाल लेंगे, ठीक है, और इसे हम ठंडा कर लेंगे। और यहाँ पे जो आप भगोने में जो देख रही हैं, जो हमने पानी डाला हुआ था उसमें ये पत्तियाँ बहुत ही अच्छी तरह से बॉयल हो चुकी हैं और इन पत्तियों का सारा एसेंस इस पानी में आ चुका है। तो इसको भी हमें ठंडा कर लेना है गाइस। तो गुलाब की पत्तियों का जितना भी अर्क था गाइस, जितना भी उनका कलर था वो इस पानी में आ चुका है। इन पत्तियों को हमें निकाल लेना है, ठीक है, और स्ट्रेनर की हेल्प से हम इसको छान लेंगे ताकि हमें लगाने में आसानी हो, जब भी हम अप्लाई करें तो कोई भी पत्ती उसमें ना आए। तो कुछ इस तरह से स्ट्रेनर की हेल्प से हमें इसको छान लेना है। अब आपके पास कोई भी स्प्रे बॉटल हो या कोई भी कंटेनर हो उसमें आप इसको स्टोर कर लें। यहाँ पे मैं स्प्रे बॉटल का यूज़ कर रही हूँ क्योंकि एज ए फ्रेशनेस स्प्रे के तौर पे भी हम इस rose water को यूज़ कर सकते हैं। तो इस rose water को गाइस जब भी आप कोई फेस पैक बनाएं उसमें इस्तेमाल कर सकती हैं। इसके अलावा चेहरे पे फ्रेशनेस के लिए भी यूज़ कर सकती हैं। कॉटन में लें और अपने फेस को क्लीन भी इससे कर सकती हैं। बहुत ही बेनिफिशियल ये हमारा फर्स्ट rose water है जो कि हमने बनाया है। और अब बारी आती है जो हमने मेन rose water बनाया है जो कि हमारा बिल्कुल बना है ट्रांसपेरेंट और बिल्कुल ऐसे डाबर गुलाबरी की तरह ये हमारा rose water बना है। तो इसको भी हम एक स्प्रे बॉटल में स्टोर कर लेंगे और इन दोनों ही rose water को आप फ्रिज में स्टोर करके रख लें, ठीक है। तो ये हमारा बहुत ही प्यारा सा rose water बन के तैयार है गाइस, आप देख सकती हैं, जो कि हमने घर पे बनाया हुआ है विदाउट किसी केमिकल के। कोई भी केमिकल नहीं है, कोई भी एडेड कलर नहीं है इसमें, बिना किसी केमिकल के आपने घर पे खुद बनाया है। और ये दोनों ही rose water बहुत ही कमाल के हैं। एक में पूरे पत्तियों का अर्क आ चुका है और एक में प्योर gulab jal हमारा आया हुआ है, जो प्रोसेस होता है मेन gulab jal बनाने का। तो ये दोनों ही rose water बहुत ही इफ़ेक्टिव हैं। समर में आप इनका बेझिझक यूज़ करें, आपके इससे पैसे भी बचेंगे और मुश्किल से बीस रुपए के अंदर ही आपका rose water बनकर तैयार हो जाएगा, जो कि आपने खुद घर पर बनाया है। और आप जानती हैं कि ये बिल्कुल प्योर है, बिल्कुल नेचुरल है। तो, तो rose water बनाने का गाइस ये सही तरीका था। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर देने और चैनल पर पहली बार आए तो बेल बटन को प्रेस करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सब अपना ख्याल रखें। Take care, bye bye.